नमस्कार। योग आसन जो है वो करने की जब इच्छा होती है तो हम सोचते हैं कि कब करें, सुबह या शाम को। देखिए, योग का सबसे बेटर समय जो है वो तो है सुबह का ब्रह्म मुहूर्त में। ब्रह्म मुहूर्त का मतलब होता है कि लगभग 48 मिनट पहले तक, सूर्योदय से 48 मिनट पहले, और वैसे ब्रह्म मुहूर्त का लगभग 4 बजे के बाद का जो है वो समय ब्रह्म मुहूर्त का माना गया है। अब हम लोग अगर सुबह सुबह जल्दी उठकर योग pranayama करें तो जब फ्रेश होके आते हैं उसके बाद में शरीर लगभग शुद्ध रहता है और शरीर की एक्टिविटी जो है वो अंदरूनी बहुत सक्रिय रहती है। उस समय हम ध्यान, pranayama, आसन सभी कर सकते हैं, लेकिन मूल रूप से सुबह खाली पेट जो है वो pranayama का बहुत बेटर समय जो है वो माना गया है। अगर उस समय pranayama किया जाए तो हमारे शरीर में एक एनर्जी जो है वो बहुत अच्छी बढ़ेगी। दूसरा, प्राण का जो शरीर के अंदर आवागमन है वो भी बहुत बेटर बनता है। अब अगर बात करें आसनों की तो देखिए कि हमारा एक क्रम होता है। जब आसन पहले आसन होते हैं, कई लोगों के सवाल आए हैं कि हम सुबह सुबह दौड़ कर आते हैं, तो आप दौड़ कर आ सकते हैं, सुबह सुबह जॉगिंग करें, जॉगिंग करिए आइए, दौड़िए आइए, फिर उसके बाद में बैठकर आसन कीजिए, खड़े होकर, बैठकर, लेटकर जितने भी आसन हैं वो कीजिए, फिर उसके बाद में pranayama का क्रम और उसके बाद में ध्यान और ओम की ध्वनि के साथ फिर समापन कर देना चाहिए। ये सुबह का क्रम है। लेकिन कई लोगों की जो इच्छा होती है वो ये है कि भाई सुबह जो है वो हमारा रूटीन बहुत बिजी रहता है, हमें टाइम नहीं मिल पाता, तो शाम का क्यों ना किया जाए। माता बहनों को ज़्यादातर ऐसे समस्या है क्योंकि बच्चों का जो है समय रहता है, उनके पति का समय रहता है, घर वालों का बहुत सारा भोजन का, नाश्ते का वो रहता है, तो समय नहीं मिल पाता। तो मुझे ऐसे लगता है कि शाम का जो टाइम है वो बहुत बेटर है उनके लिए, जिसको ईवनिंग योगा कहा जा सकता है। तो ईवनिंग योगा के बारे में आज हमारी कुछ सावधानियां और क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, उस विषय पर हम बात करेंगे। तो आप देखिए कि लगभग घरों में 12 से 2 बजे तक भोजन किया जाता है। मूल रूप से योग करते समय ध्यान रखने वाली बात यह है कि पेट के अंदर हमारे भोजन की स्थिति क्या है, हमारे हमने जो खाया है पिया है उसको कब खाया कब पिया, बस इतना ध्यान रखना है। तो उसमें मूल रूप से बात यह है कि दोपहर में जो हम 12 बजे भोजन करते हैं तो लगभग 4 घंटे का अंतर तो कम से कम होना चाहिए, 5 घंटे ले लें तो बहुत बढ़िया है। तो 12 बजे अगर भोजन किया तो 5 बजे, अगर आपने 1 बजे भोजन किया है तो 6 बजे, मोटा मोटी 4 घंटे तो लीजिए, तो 5 बजे तो कम से कम आपको देना चाहिए। हाँ, जिनको शाम को योगा करना है शाम को आसन करने हैं वो लेट भोजन नहीं करें। कई घरों में हमने देखा है कि 11 बजे तो वो सुबह का ब्रेकफास्ट करते हैं और बाद में तीन से चार बजे तक जो है वो लंच लेते हैं। ये बहुत गलत रूटीन है। इस रूटीन को थोड़ा सुधारिए, आप लेट मत करिए। भोजन जितना जल्दी हो जाए, दोपहर से पहले पहले अगर हो जाए तो बेटर है, बहुत अच्छा है। अगर उसके बाद होता है तो वो फिर सड़ता है, वो वायु बनाता है और वो वायु बनी हुई हमारे शरीर को बहुत नुकसान करती है। शाम के योगा के कुछ फ़ायदे हैं जो सुबह वाली स्थिति में नहीं मिल पाते। शाम के योगा का पहला फ़ायदा ये है कि उसमें हमारा पूरा शरीर पूरे दिन का जागृत रहता है, यानी एक्टिविटी की हुई होती है तो शरीर खुला हुआ रहता है। मैंने ये भी एक्सपीरियंस किया है कि सुबह जैसे पश्चिमोत्तानासन या धनुरासन या जो भी स्ट्रेचिंग वाले योगा करते हैं, सुबह उनको वहाँ तक पहुँचने में समय लगता है या वहाँ तक पहुँच नहीं पाता, और शाम को जो है बहुत आसानी से वो हो जाता है। सूर्य नमस्कार की स्थितियाँ जो हैं वो शाम के टाइम में बहुत अच्छी स्थिति में व्यक्ति आता है, क्योंकि पूरे दिन का शरीर जो है वो खुला हुआ रहता है, एक एक पार्ट जो है वो खुले हुए रहते हैं, स्ट्रेच हुए रहते हैं। इसलिए शाम को कुछ आसन जो कि आपको बहुत स्ट्रेचिंग करने वाले करने होते हैं वो शाम को किए जा सकते हैं। तो अभी तक रिजल्ट ये है कि सुबह pranayama बहुत बेटर है और शाम को आसन के लिए बहुत बढ़िया समय रहता है कि उस समय स्ट्रेचिंग अच्छी होती है। कारण ऑक्सीजन का नहीं, ऑक्सीजन तो देखिए सुबह ही सबसे बेटर है, लेकिन शाम का समय स्ट्रेचिंग बहुत अच्छी हो जाती है। आप स्टे करके अगर आसनों को करेंगे तो स्ट्रेच होती है बॉडी, बहुत अच्छा फील होता है आपको। और दूसरा ये भी है कि जिसको बॉडी में बॉडी फैट बढ़ाना हो या बॉडी बढ़ानी हो, शरीर बढ़ाना हो, उनके लिए भी शाम को बहुत बेटर ऑप्शन है, क्योंकि छः बजे तक वो योगा कर लेते हैं तो उसके बाद में भूख बहुत अच्छी लगती है और शाम को भोजन जो है उनसे खाया जा सकता है। ये बात उन लोगों के लिए जो कमज़ोर हैं, जिनको वज़न बढ़ाना है, वो शाम को थोड़ा हैवी ले सकते हैं। कब? योगा से एक डेढ़ घंटे बाद और सोने से दो तीन घंटे पहले। लेकिन जिनको एक सामान्य व्यक्ति है जिसको कोई वज़न नहीं बढ़ाना, उनको तो शाम को हल्का ही भोजन लेना चाहिए। तो शाम की जो योगा की हमारी सावधानियां हैं उसमें विशेष रूप से भोजन हमारे आंतों में नहीं होना चाहिए, आंतों से नीचे यहाँ तक आ जाए, छोटी आंत में आ जाए, बड़ी आंत तक पहुँच जाए जो ठीक है, या आमाशय में भोजन नहीं होना चाहिए। वो फिर हमारी गैस से या एसिड से या वोमिट से वापस निकलना शुरू हो जाता है। तो ये ध्यान रखें कि जिन्होंने लेट भोजन किया हो वो शाम को ईवनिंग योगा वाला जो सेशन है वो नहीं करें, उस दिन बंद कर दें। हाँ, एक चीज़ और आती है कि ईवनिंग योगा जब करने का मन करता है उस समय शरीर जो है बहुत, क्योंकि शाम को वायु कुपित होनी शुरू हो जाती है, शाम को हमारा शरीर जो है वो डल हो जाता है। कई बार हमारा योगासन करने का मन नहीं करता। जो शाम के योगी हैं, जो शाम को ईवनिंग योगा करते हैं, उनका शरीर टूटा टूटा सा रहता है। तो वो भी ध्यान रखें कि एक बार ये होता है, ये लगभग पाँच मिनट के आसपास कदम ताल आप शुरू कर दीजिए, फिर देखिए आपको कितना अच्छा फील होगा। आप बहुत शानदार तरीके से yoga जो है शाम को कर पाएंगे, आसन कर पाएंगे। बस एक बार थोड़ा सा मन में ज़रूर आएगा, ये आपको महीने में पंद्रह दिन आएगा, तो इसको फील करिए कि अगर ऐसा आता है तो भी दृढ़ इच्छा शक्ति से आप कदम ताल शुरू कर दीजिए, फिर उसके बाद में देखिएगा कितना शानदार आपसे जो है योगासन होंगे, उस समय स्ट्रेचिंग बहुत अच्छी होगी। तो ये कुछ हमने आपको बातें बताई हैं जिनको हमें ध्यान रखना चाहिए। शाम को पानी अपने पास ज़रूर रखना, डिहाइड्रेशन होने की संभावनाएं रहती हैं क्योंकि दिन में आपने भोजन लिया होता है, पानी का जो हिस्सा है वो भोजन अपने अंदर एब्जॉर्ब कर चुका होता है, तो शरीर में डिहाइड्रेशन हो सकता है, तो हमें थोड़ा पानी की व्यवस्था रखनी चाहिए। हाँ, इतना नहीं कि पेट भर लें पूरा, जब भी बीच में प्यास लगे तो एक एक घूंट जो है वो पानी बीच बीच में आपको लेते रहना चाहिए, ये ध्यान रखना है। जो लोग शाम को चाय पीते हैं, जैसे चार बजे चाय पी, छः बजे हम उन्हें yoga करना है, तो चाय के साथ कुछ ज़्यादा हैवी नहीं ले, एक आधा बिस्किट ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं लेना है। मैं तो ये रिकमेंड करूंगा कि आपको चाय और बिस्कुट नहीं लेना चाहिए, लेकिन फिर भी मानते नहीं हैं, कई लोगों की इच्छा होती है चार बजे का चाय का, जैसे लगता है उनको जैसे शास्त्रों में लिखा है कि शाम को चाय नहीं पियेंगे तो पता नहीं क्या हो जाएगा, तो उस समय का वो जो सेशन है उसमें बहुत हैवी, कई लोग बहुत हैवी नाश्ता भी करते हैं उस समय, कुछ खाने को बहुत हैवी लेते हैं, वो नहीं लें आप, ये ध्यान रखें। हाँ, ये हो सकता है कि चार बजे के आसपास फ्रूटिंग कर सके, फ्रूट ले सकते हैं आप, फ्रूट खाया जा सकता है। तीन से चार के बीच में अगर फ्रूट खाया जाएगा तो वो एक घंटे के अंदर जो है वो शरीर में डिजोल्व हो जाता है, वो आंतों में चला जाता है। तो ये कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है कि शाम को जो yoga करते हैं उसमें हम लोग क्या-क्या करें। तो शाम को जो विशेष रूप से है वो आसनों का पैकेज बनाइए आप। अगर Motapa कम करने वाला पैकेज है तो भी बहुत बेटर है, क्योंकि उस समय आपकी स्ट्रेचिंग बहुत अच्छी होगी, हर आसन का जो है लाभ आपको उसमें विशेष रूप से मिलेगा और आपके ब्लड का सर्कुलेशन जो है वो शरीर पर बहुत अच्छा बनेगा। जिनको कब्ज कॉन्स्टिपेशन रहता है उनको भी शाम को yoga किया हुआ हमने लाभ होता देखा है, जिनका शाम को जिन्होंने स्ट्रेच की बॉडी को और फिर उसके बाद में खाना खाया तो उनके सुबह जो है फ्रेश मोशन जो है वो अच्छे बने हैं और उनका पेट जो है साफ़ हुआ है। तो ये कुछ फ़ायदे जो हैं ईवनिंग योगा के भी हैं और वो अगर आप नियमित रूप से करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। सुबह का जो आसन का जो पैकेज है वो तो बेटर है, ये शाम को अगर आप साथ में इसको भी करना चाहें तो आपको और ज़्यादा सोने पे सुहागा ये फ़ायदा आपको जो है वो मिलेगा। हमारा ये भी अनुभव रहा है कि शाम को आसनों के साथ कपालभाति के स्ट्रोक भी बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि सुबह सुबह हमारी एक एक जो अंग है जो वो है वो स्ट्रोक नहीं मार पाता है, हमारी आंतें जो हैं वो खुल नहीं पाती हैं। शाम को अगर आपने एक बार योग आसनों का सेशन शुरू कर दिया तो फिर उसके बाद में आपको खुद को फील होगा, जो मैं आपको बात बता रहा हूँ वो लगभग आप लोगों को भी फील हुई होगी। इसी प्रकार की व्यवस्था रहती है। शाम को पाँच से छः के बीच में जब हम आसन कर लेते हैं, उसके बाद में जब pranayama पर आते हैं तो भस्त्रिका तो करना ही है, उसके साथ कपालभाति जब करते हैं तो स्ट्रोक जो है वो बहुत अच्छा लगता है। तो जिनको भी शाम को योगासन करने हैं, शाम को स्ट्रोक लगाना है, तो वो पहले आसनों का अपना पैकेज पूरा कर लें, फिर उसके बाद में कपालभाति, अनुलोम विलोम pranayama भी शाम को करिए, वो आसनों का डबल फ़ायदा जो है वो दे देगा। तो इस प्रकार के एक पैकेज को आप अपना बनाइए। अब मैं कोशिश करूँगा कि जैसे बुज़ुर्गों के लिए, महिलाओं के लिए yoga का पैकेज बनाकर आपको दें। इतने दिन थोड़ा सा हम जो है हमारे इसमें त्रिनेत्र योग धाम में आ, कुछ पौधों के लगाने में इनमें थोड़ा बिजी हो रहे थे और थोड़ा सा अभी पेड़ और लगाने हैं, वो पेड़ वाला सेशन हो जाता है हमारा, पूरा हो जाता है, फिर आपके लिए yoga की कुछ पैकेज, अलग-अलग पैकेज आगे तो हम देखिए योग का करते ही रहेंगे और आप लोगों को भी हम इनवाइट करेंगे, हमारी कोशिश रहेगी। और मेरा ये प्लान है कि अगस्त सितंबर तक हम लोग एक घंटे का yoga सेशन ज़रूर शुरू करेंगे। वो लोकल लोगों के लिए होगा, बाकी आ, कोई आना चाहे तो एक दिन का कंसल्टेंसी करने के लिए आ सकता है। वो लगभग अगस्त सितंबर तक हमारी कोशिश है, अगस्त तो आ ही गया, सितंबर तक लगभग एक दो, दो एक महीने तो आप मानिए, तो एक ऐसा सेशन हो जाएगा कि हमारा सुबह सुबह का चलता रहे yoga का, आसपास के लोगों को लाभ मिले। और फिर आवासीय जो है उसमें थोड़ा सा समय लगेगा, अभी हमने ख़रीदा है, थोड़ा हम इसमें एडजस्ट हो जाते हैं, फिर कैसे क्या बनाना है वो धीरे धीरे प्लान बनता जाएगा। आप लोग भी आएंगे, आपके भी सजेशंस हम लोग लेंगे और ये एक तरीके का ऐसा पवित्र स्थान हम लोग बनाएं जिसमें योग और वैकल्पिक चिकित्सा पद्धति के माध्यम से हम ज़्यादा से ज़्यादा समाज के लोगों की सेवा कर पाएँ, ऐसा प्रयास हमारा रहेगा और कोशिश रहेगी कि आपको हम स्वास्थ्य लाभ प्रदान करें। साथ में बहुत सारे पेड़ पौधे जो हैं, हरी पत्तियां हैं, इनका कैसा हम उपयोग कर सकते हैं, इनको जीवन में कैसे हम भोजन के रूप में पत्तियों से अपना इलाज कर सकते हैं, कुछ ऐसा भी अनुभव हम करने का प्रयास करेंगे। हालांकि ये हमारा नया अनुभव रहेगा, लेकिन कोशिश करेंगे कि इससे हम कुछ फ़ायदा ले पाएँ। तो ऐसे प्रयासों में आप सबके सहयोग की अपेक्षा करते हुए मैं Dr.ManojYogacharya लेता हूँ इजाज़त। Trinetra TV के लिए नमस्कार।